नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कविता राणा। फ्रांस के महान भविष्यवक्ता मिशेल द नास्त्रेदमस एक ऐसी शख्सियत जिनकी जिंदगी और भविष्यवाणी करने का तरीका हमेशा से रहस्यमय रहा है। पंद्रहवीं शताब्दी में उनका जन्म हुआ और 21वीं सदी से जुड़ी हजारों भविष्यवाणियां उन्होंने कर दी। तो दुनिया में उनको तब पहचाना जाने लगा जब उनकी भविष्यवाणियां हकीकत का रूप लेने लगी। फिर चाहे वो ब्रिटेन की राजकुमारी डायना की मौत से जुड़ी भविष्यवाणी हो, जलवायु परिवर्तन के बारे में की गई भविष्यवाणी हो, नेपोलियन के बारे में की गई भविष्यवाणी हो, नौ ग्यारह हमले से जुड़ी भविष्यवाणी हो या फिर साल 2020 को अत्यंत विनाशकारी करार देने वाली भविष्यवाणी हो। इसके अलावा एक और भविष्यवाणी है जो इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में है। असल में जब नया साल लगता है तब नास्त्रेदमस की भविष्यवाणियों को खोजा जाता है। उनके लिखी किताब द प्रोफेसी में मौजूद भविष्यवाणियां मुहावरे और कविताओं में लिखी गई हैं, जिन्हें कई बार डिकोड करने की कोशिश की गई है। और इन्हीं में से एक भविष्यवाणी एक ऐसी शख्सियत से जुड़ी है जो महान राजनेता के तौर पर उभरेगा और समूची दुनिया को पलट कर रख देगा। चौपाई में लिखा है, तीन ओर घिरे समुद्र क्षेत्र में वो जन्म लेगा जो बृहस्पति को अपना अवकाश दिवस घोषित करेगा। उसकी प्रशंसा और प्रसिद्धि सत्ता और शक्ति बढ़ाती जाएगी और भूमि व समुद्र में उस जैसा शक्तिशाली कोई नहीं होगा। अब नास्त्रेदमस को मानने वाले लोगों ने जब उनकी लिखी इस चौपाई को समझने की कोशिश की तो जाना कि तीन ओर समुद्र से तो भारत, दक्षिण Africa, Oman, France, Spain, Finland, Russia आदि देश घिरे हुए हैं। हालांकि भारत इन सभी में स्पष्ट दिखाई देता है। भारत में ही गुरुवार एक ऐसा वार है जिसे सभी धर्म के लोग समान रूप से पवित्र मानते हैं। भारत में गुरुवार का बड़ा महत्व और बाकी देशों में इतना खासा महत्व नहीं है और इसलिए ये कह सकते हैं कि ये भविष्यवाणी भारत के संदर्भ में कही होगी। इसके अलावा अगली चौपाई में नास्त्रेदमस ने लिखा, पांच नदियों के प्रख्यात द्वीप राष्ट्र में एक महान राजनेता का उदय होगा। इस राजनेता का नाम वरण या शरण होगा। वो एक शत्रु के उन्माद को हवा के जरिए समाप्त करेगा और इस कार्रवाई में छह लोग मारे जाएंगे। तो जब नास्त्रेदमस की इस चौपाई को डिकोड किया और जो बात निकलकर सामने आई उसके मुताबिक हाँ, एक द्वीप राष्ट्र की बात कही गई है और भारतीय उपमहाद्वीप में कई राष्ट्र हैं, उनमें से भारत भी एक द्वीप राष्ट्र है। वरुण और शरण नाम के लोग एशिया में ही पाए जाते हैं और बाद में पंक्ति शत्रु के उन्माद को समझ से परे है, क्योंकि फिलहाल इस तरह की कोई घटना अभी नहीं हुई। इनमें पांच नदियों वाले प्रख्यात द्वीप की बात कही गई है। भारत में तो कई नदियां हैं, कुछ लोग इसे पंजाब से जोड़कर देखते हैं क्योंकि वहां पांच नदियां हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ के महासमुद्र क्षेत्र में भी पांच नदियां बहती है।
मालवा में भी मुख्यतः तौर पे पांच नदियां बहती हैं। पंजाब में सतलुज, व्यास, रावी, चिनाब और झेलम। मालवा में शिप्रा, कालिंदी, सिंधु, नर्मदा और चंबल। छत्तीसगढ़ में महानदी, जोंक, सोंढूर, गंगा और शिवनाथ। हालांकि देश में ऐसे भी कई स्थान हैं जहां से पांच नदियां एक साथ निकलती हैं, इसलिए ये कहना कि वो पंजाब से ही होगा ये सही नहीं। इसके बाद अगली चौपाई में नास्त्रेदमस ने उस शख्सियत के आने का संकेत दिया जिसमें समूची दुनिया को बदलने की क्षमता होगी। चौपाई में लिखा, शीघ्र ही पूरी दुनिया का मुखिया होगा महान शायरन, जिसे पहले सभी प्यार करेंगे और बाद में वो भयंकर व भयभीत करने वाला होगा। उसकी ख्याति आसमान चूमेगी और वह विजेता के रूप में सम्मान पाएगा। जब इस चौपाई का विश्लेषण किया गया तब ये पाया गया कि वरण या शरण नाम तो भारत में ही होते हैं, लेकिन शायरन सुनने में कभी नहीं आया। नास्त्रेदमस ने अंग्रेजी में इससे शायरन लिखा है और अब ये विरोधाभास पैदा करने वाला भी है। हालांकि उनकी भविष्यवाणियों से लगता है कि उस महापुरुष का नाम श जैसे उच्चारण से शुरू होगा। इसके अलावा नास्त्रेदमस ने अपनी चौपाइयों में लिखा, एशिया में वो होगा जो यूरोप में नहीं हो सकता। एक विद्वान शांति दूत सभी राष्ट्रों पर हावी होगा। यानी जो शख्स विश्व राजनेता होगा वो विद्वान होने के साथ साथ दुनिया में शांति भी फैलाएगा। ये सारी बातें द प्रोफेसी में मिलती है, जिसे खुद नास्त्रेदमस ने फ्रेंच भाषा में लिखी थी। हालांकि बाद में किताब को अन्य भाषाओं में पब्लिश किया गया। अब देखिए, विश्व नेता से जुड़ी नास्त्रेदमस की भविष्यवाणियों को बहुत से लोग या अनुयायी अपने अपने संत के साथ जोड़कर देखते हैं, तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नास्त्रेदमस की इस भविष्यवाणी के आगे पीएम मोदी को देखते हैं। लोगों का मानना है कि नास्त्रेदमस ने जिस विश्व नेता के संकेत दिए हैं वो कोई और नहीं बल्कि पीएम मोदी ही है। आपको क्या लगता है, क्या पीएम मोदी में दुनिया को बदलने की क्षमता है? क्या उन्हें शांति दूत के रूप में देखा जा सकता है? क्या नास्त्रेदमस की भविष्यवाणी को वर्तमान परिस्थितियों से जोड़ा जा सकता है? प्लीज़ इस पर आपकी क्या राय है, क्या विचार है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
साथियों, नॉर्थ ईस्ट में देश के विकास का ग्रोथ इंजन बनने की क्षमता है। दिनों दिन मेरा ये विश्वास इसलिए गहरा हो रहा है क्योंकि अब पूरे नॉर्थ ईस्ट में शांति की स्थापना हो रही है। जहां से पहले सिर्फ नेगेटिव खबरें ही आती थी, वहां अब पीस, प्रोग्रेस और प्रॉस्पेरिटी का मंत्र गूंज रहा है। एक तरफ जहां मणिपुर में ब्लॉकेड इतिहास का हिस्सा बन चुका है, और अभी हमारे मुख्यमंत्री जी कह रहे थे, मैं भी मेरी तरफ से नॉर्थ ईस्ट के नागरिकों का, विशेष करके मणिपुर के नागरिकों का हृदय से अभिनंदन करता हूं कि आपने हमें साथ दिया, मेरे शब्दों को ताकत दी और आज ब्लॉकेड बीते हुए कल की बात बन गई। वहीं असम में दशकों से चला आ रहा हिंसा का दौर थम गया है। त्रिपुरा और मिजोरम में भी युवाओं ने हिंसा के रास्ते को त्याग किया है। अब ब्रू रियांग शरणार्थी एक बेहतर जीवन की ओर बढ़ रहे हैं। साथियों, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर, कनेक्टिविटी और शांति, जब ये तीनों चीजें बढ़ती हैं तो इंडस्ट्री के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए संभावनाएं अनेक गुना बढ़ जाती है। नॉर्थ ईस्ट के पास तो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स और बम्बू दो ऐसे माध्यम है जो आत्मनिर्भर भारत अभियान को ताकत देने का सामर्थ्य रखते हैं। और मैं आज जब यहां आपसे बात कर रहा हूं तो मैं नॉर्थ ईस्ट के किसान भाई बहनों से विशेष बात करना चाहता हूं। मैं लगातार कहता आया हूं कि नॉर्थ ईस्ट ऑर्गेनिक कैपिटल देश का बन सकता है। आज मैं एक और बात कहना चाहता हूं। पिछले दिन कुछ मुझे वैज्ञानिकों से मिलना हुआ, कृषि वैज्ञानिकों से मिलना हुआ, कृषि अर्थशास्त्रियों से मिलना हुआ। उन्होंने एक मजेदार बात बताई। उन्होंने कहा कि हमारे नॉर्थ ईस्ट में किसान अगर पामोलिन की खेती पर चले जाएं तो देश को और नॉर्थ ईस्ट को और वहां के किसानों को बहुत बड़ी मदद मिल सकती है। आज पामोलिन तेल, पामोलिन ऑयल, उसका हिंदुस्तान में एश्योर्ड मार्केट है। अगर नॉर्थ ईस्ट का किसान ऑर्गेनिक खेती करता हो और उसमें भी पामोलिन की खेती करे, आप कल्पना कर सकते हैं आप हिंदुस्तान की कितनी बड़ी सेवा करेंगे, हमारे अर्थतंत्र को कैसी नई गति देंगे। मैं यहां की सभी राज्य सरकारों से भी आग्रह करूंगा कि वे अपने अपने राज्य में पामोलिन मिशन की रचना करें, किसानों को शिक्षित करें, प्रेरित करें और भविष्य में इसमें किसानों को हमें कोई मदद करने की जरूरत होगी उस पर भी बैठ करके कोई योजना बना सकते हैं, कुछ सोच सकते हैं हम। और इसलिए मैं आज जब नॉर्थ ईस्ट के भाइयों बहनों से और खास करके मणिपुर के भाइयों बहनों से करता हूं, नॉर्थ ईस्ट के मेरे प्यारे भाइयों बहनों तो हमेशा ही लोकल के लिए वोकल रहे हैं।
और सिर्फ वोकल ऐसा नहीं, नॉर्थ ईस्ट की एक विशेषता है, उनको लोकल के लिए गर्व होता है। मुझे याद है जब मैं इस प्रकार का स्कार्फ लगाता हूं तो उस प्रदेश के लोग गौरव से इसको रिकॉग्नाइज करते हैं। अपनी चीजों का इतना गर्व होना ये बहुत बड़ी बात है। और इसलिए नॉर्थ ईस्ट को ये समझाना कि लोकल के लिए वोकल बनो, शायद मुझे लगता है कि मुझे नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप तो उससे भी चार कदम आगे हैं। आप तो लोकल के प्रति बहुत ही गौरव करने वाले लोग हो। आप अभिमान फील करते हो, हाँ ये हमारा है, और यही तो ताकत होती है। और जो प्रोडक्ट्स नॉर्थ ईस्ट में होते थे उनमें से अधिक अधिकांश वैल्यू एडिशन, प्रमोशन और मार्केट एक्सेस से कभी-कभी वंचित रह जाते थे, लोगों को पता भी नहीं था। अब आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत लोकल प्रोडक्ट्स में वैल्यू एडिशन और उसकी मार्केटिंग के लिए क्लस्टर विकसित किए जा रहे हैं। इन क्लस्टर्स में एग्रो स्टार्टअप्स और दूसरी इंडस्ट्री को हर सुविधाएं दी जाएगी। ऐसे में नॉर्थ ईस्ट के ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को देश और विदेश के मार्केट तक पहुंचाने के लिए हर जरूरी सुविधा नजदीक से ही मिलने वाली है।